दोस्तो लास्ट वीक इंस्टाग्राम पर मैंने एक वीडियो पब्लिश किया था जिसमें बात किया था कि इंस्टाग्राम पर बुलू टिक के क्या-क्या फाइदे हैं क्या-क्या बनेफिट्स हैं और लोगों को वीडियो बहुत ज्यादा पसंद भी आया जिसके बाद हमारे कुछ वीवर्स ने पूछा कि टुईटर के बारे में भी कुछ बता ही दीजिए कि टुईटर पर बुलू टिक के क्या-क्या फाइदे हैं, क्या-क्या बनेफिट्स हैं तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले थोड़ा आप ट्विटर के बारे में जान लिजे कि ट्विटर दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉपिलर और ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म है जिसका इस्तेमाल दुनिया भरके बड़े से बड़े लोग, बड़े से बड़े नेता, बड का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है यह जानना कि आज के डेट में जो ट्विटर का ट्विटर बुलू सर्विस है, इसके क्या-क्या बनेफिट्स मिलते हैं, क्या-क्या फाइदे मिलते हैं, ताकि इन फाइदों का फाइदा आप भी उठा सकें, इन का फाइदा आप लोग भी उठा सकें तो चलिए अपने लैप्टोप स्क्रीन पर चलते हैं और देखते हैं कि ट्विटर का ये आर्टिकल ओपिन कर लिया है जिसमें आप देख सकते हैं कि अबाउट ट्विटर बुलू यानि कि ट्विटर बुलू के बारे में इस आर्टिकल में पूरी इंफोर्मेशन है तो यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है कि Twitter Blue is our premium subscription service ठीक है तो यह paid service है Twitter Blue और Twitter Blue के क्या-क्या features है कहिए तो Blue tick के लिए जो आप subscription पे करते हैं Twitter पर उसके साथ-साथ क्या-क्या आपको features मिलते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं तो देखिए features के बारे में बात करते हैं तो features में क्या-क्या है तो in additional to the blue check mark यानि कि Blue tick के अलावा जो आपको features मिलते हैं वो यह सारे features है feature number one है कि आपको tweet edit करने का option मिलता है और आपको one hour का window मिलता है कहीं कहीं पर 30 minutes का भी window मिलता है और पांच बार तक का आप जो है अपने tweet को edit कर सकते हैं इस time duration के अंदर अंदर इसके साथ साथ आपको half ads देखने को मिलता है as compared to normal account क्योंकि अगर normal account पर 10 ads दिखाए जा रहे हैं तो आपके इस paid service में 50% ads दिखाए जाएंगे कहीं तो 50% कम ads दिखाए जाएंगे यानि कि half ads दिखाए जाएंगे अगला जो benefit आपको मिलता है वो यह कि prioritized ranking in conversation and search यानि कि आपके हर एक post को ranking के लिए prioritize किया जाता है इसके साथ साथ आपके जो conversation होते हैं यह search result में आपका जो post होता है वो बड़े आसानी से हो जाता है क्योंकि आपने paid subscription लिया हुआ है इसके साथ साथ जो आपको बड़ा benefit मिलता है वो यह कि longer tweets आप कर सकते हैं जो कि normally account में 200 SC characters को होता है और अगर blue का subscription आप purchase करते हैं तो 10,000 characters तक का आप post कर सकते हैं अपने Twitter account से इसके साथ जो आपको feature मिलता है वो मिलता है text formatting यानि कि आप अपने post के text को bold कर सकते हैं italic कर सकते हैं और यह जो होगा वो sirf or sirf twitter.com यानि कि आप अपने laptop या computer के browser में Twitter को open किया हुआ है तो वहां से आप text formatting feature का use कर सकते हैं इसके साथ साथ आपको bookmark folders का भी option मिलता है ठीक है तो ये तो कुछ ज़्यादा important नहीं है तो चलिए इसको अगनोर करते हैं custom app icons चलिए ये भी उतना माइने नहीं रखता है custom navigation ये भी इतना माइने नहीं रखता है लेकिन ये सारे features आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं आपको ये भी देख लिजे कि ये undo tweet ये बड़ा ही important ह कि कई बार कुछ आधा अधूरा ये कई बार कुछ गलत लिखाने के बाद tweet post हो जाता है तो वहाँ पे delete करने का जो option होता था delete करने के बजाए आप undo कर सकते हैं यानि कि आप अपने tweet को वापिस ले सकते हैं ये feature भी आपको इस से blue subscription के अंदर मिलता है और इसके साथ साथ बात करें video quality की तो 1080p तक की video को आप post कर सकते हैं आप अपने Twitter account पर इसके साथ साथ theme वगरा चेंज करना तो ये भी कोई बड़ा माइन नहीं रखता है NFT profile picture का एक feature आपको मिल जाता है ये भी कोई माइन नहीं रखता है लेकिन SMS two factor authentication ये बड़ा ही important है security माइने में अगर security purpose से द अब पहले जोने SMS two factor authentication सारे account पे मिलते थे लेकिन जब Twitter blue का subscription launch किया गया तो ये सिर्फ और सिर्फ paid user के लिए ही रखा गया है बाकि normal user के लिए ये features available नहीं है अब तो दोस्तों ये आपने देखा कि Twitter पर blue tick के साथ साथ क्या-क्या extra features मिलते हैं क्या-क्या extra benefits मिलते हैं लेकिन य ये जो Twitter का extra benefit है blue tick के साथ साथ देरासल ये paid service है का ये तो subscription based ये service है यानि कि आपको इसके लिए payment करना पड़ेगा यानि कि पैसा फे को तमाशा देखो वाला बात यहाँ पर हो गई है पहले ये था कि Twitter पर जो notable person होते थे a sportsman, actor, actress, journalist ये फिर कोई popular व्यक्ति होता था सिर्फ उसे ही blue tick मिलता था और उसके साथ कुछ extra features मिलते थे लेकिन Elon Musk के के दवारा Twitter का tick over के बाद ये जो Twitter blue subscription निकाला गया है दरासल इसके थूँ आप अपने Twitter account पर blue tick के साथ साथ ये सारे features का भी फाइदा उठा सकते हैं तो इससे credibility तो कम हुआ है लेकिन आम आदमी भी आज के date मे payment करके ये कहिए तो subscription purchase करके खुद को notable बता सकता है public domain में खुद को notable दिखा सकता है लेकिन credibility जाहिर सी बात है कम हुई है as compared to last year ये उससे पहले जो Twitter पर verification का process था ठीक है तो ये सारी information थी Twitter पर blue tick और blue tick के क्या-क्या फाइदे हैं क्या-क्या extra benefits हैं तो चली आज तक लिए इतना ह अगर फिर भी कोई सवाल हो query हो तो आप हमें comment box में लिक करके पूछ सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो like करें ज्यादा ज्यादा लोग साब share करें और इसी तरह की वीडियो के लिए हमारी YouTube चैनल को भी subscribe करें